Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Lokendra में। आज है 20 जून 2020 और आज इससे रिलेटेड Current affairs के सभी क्वेश्चंस मैं आपसे डिस्कस करूंगा तथा इन क्वेश्चंस से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। मैं आपसे लास्ट में एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, International Day for the Elimination of Sexual Violence in Conflict कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है दोस्तों 19 जून को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 19 जून को मनाया जाता है ये। दोस्तों इसे मनाता कौन है? इसे मनाता है संयुक्त राष्ट्र महासभा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। कौन मनाता है दोस्तों? United nation general assembly. अब ये मनाया क्यों जाता है दोस्तों? यह दिन दुनिया भर में यौन हिंसा से पीड़ितों को सम्मानित करने या ऐसे लोगों को श्रद्धांजलि अर्जित करने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने निडर होकर लड़ते हुए अपना पूरा जीवन लगा दिया। ये उन लोगों के लिए मनाया जाता है दोस्तों। दोस्तों आज के इस क्वेश्चन में आपको इतनी जानकारी मिलती है। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, यूनाइटेड नेशन महासभा के पचहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों वाल्कन बोजगिर। कौन दोस्तों? वाल्कन बोजगिर। इनको चुना गया है पचहत्तरवें सदा यूनाइटेड नेशन के पचहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष चुना गया है दोस्तों। अब ये वाल्कन गेनगर से पहले वहाँ के अध्यक्ष कौन थे? उनसे पहले थे वहाँ के अध्यक्ष तिजानी मोहम्मद बंदे। कौन दोस्तों? तिजानी मोहम्मद बंदे। अब बात है संयुक्त राष्ट्र सभा की, तो संयुक्त राष्ट्र सभा का मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र सभा का मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। और इसके संस्थापक कौन हैं? इसके संस्थापक हैं संयुक्त राष्ट्र और इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। दोस्तों ये हैं वोल्कन बोजगिर, यही बने हैं यही बने हैं संयुक्त राष्ट्र सभा के पचहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अभी आर के सच्चिदानंद का निधन हुआ है, वे कौन थे? आर के सच्चिदानंद दोस्तों ये एक फिल्म निर्देशक थे, ये मलयालम फिल्म निर्देशक थे दोस्तों। इन्होंने कई फिल्म निर्देशित की हैं दोस्तों। ये हैं आर के दोस्तों ये हैं आर के सच्चिदानंद। दोस्तों इन्होंने ये एक फिल्म निर्देशक थे। इनकी पहली फिल्म 2015 में अनारकली निर्देशित की गई थी दोस्तों, इन्हीं के द्वारा निर्देशित की, की गई थी अनारकली। ये मलयालम फिल्म निर्देशक थे। अगले अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अभी 18 जून को किस राज्य सरकार ने मास्क डे मनाया है? दोस्तों अभी कर्नाटक राज्य सरकार ने 18 जून को मास्क डे मनाया है। और ये क्यों मनाया है दोस्तों? ये कोविड नाइन्टीन से फैलने कोविड नाइन्टीन को फैलने से नियंत्रित करने के लिए सैनिटाइजर, मास्क के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया गया है। अब बात है दोस्तों कर्नाटक की, तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों बी एस येदियुरप्पा। कर्नाटक दोस्तों यहाँ पर पड़ता है, यहाँ पर महाराष्ट्र के पास पड़ता है दोस्तों कर्नाटक। और कर्नाटक की मुख्यमंत्री तो बी एस येदियुरप्पा है। राज्यपाल कौन है? राज्यपाल है वजुभाई वाला। कौन दोस्तों? वजुभाई वाला। और कर्नाटक की राजधानी क्या है? बंगलौर। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अब अपना अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है कि अभी किस मंत्री ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण के लिए पहली मोबाइल आई लैब लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने अभी पहली मोबाइल आई लैब लॉन्च की है। ये भारत की पहली संक्रामक रोग निदान लैब है जो रैपिड रिस्पॉन्स मोबाइल का प्रयोगशाला है। चलते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों ये है वो आई लैब, इसको लॉन्च किया है अभी हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने, और ये हैं हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी। अब चलते हैं इस क्वेश्चन से दोस्तों आपको इतनी जानकारी मिलती है। अब चलते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अभी किस बैंक फाइनेंस ने अफोर्डेबल हाउसिंग लोन योजना सरल शुरू की है? तो अभी ये सरल योजना है दोस्तों, इसे किस बैंक ने शुरू किया है? इसको शुरू किया है दोस्तों आईसीआईसी बैंक ने। किस बैंक ने? आईसीआईसीआई बैंक ने। इसको आईसीआईसीआई बैंक ने शुरू किया है दोस्तों। अभी ये शुरू किया है आईसीआईसी बैंक में, तो ये शुरू क्यों किया गया है? इस योजना का लाभ निम्न व मध्यम वर्ग के लोग ले सकेंगे जिनकी वाणिज्यिक आय वार्षिक आय छः लाख से कम है। जिनकी वार्षिक आय छः लाख से कम है वह इस योजना का लाभ ले सकते हैं दोस्तों, और इस योजना से आईसीआईसी बैंक के थ्रू ऋण ले सकते हैं। अब बात है दोस्तों आईसीआईसी बैंक की, तो आईसीआईसी बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? आईसीआईसी बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में। और इसके अध्यक्ष कौन है? इसके अध्यक्ष हैं अनूप बागानी, अनूप बागाची। कौन है दोस्तों इनके अध्यक्ष? अनूप बागाची। अब आईसीआईसीआई के एमडी एंड सीईओ कौन है दोस्तों? आईसीआईसी फाइनेंस कंपनी के एमडी एंड सीईओ हैं अनिरुद्ध कमानी। कौन दोस्तों? अनिरुद्ध कमानी। इस क्वेश्चन से अब हमको इतनी जानकारी मिलती है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मुंबई में आईसीयू बेड और वेंटिलेटर की जानकारी देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च हुआ है? दोस्तों यहाँ पे मिसप्रिंट हो गई है, इसका सही आंसर है air venti. Air venti app launch हुआ है अभी। ये दोस्तों अभी मुंबई में कोविड नाइन्टीन का खतरा बढ़ता जा रहा है, इसलिए वहाँ पे काफ़ी सारे मरीज हो गए हैं, तो वहाँ आईसीयू बेड और वेंटिलेटर की जानकारी के लिए यह ऐप लॉन्च किया गया है, मुंबई में किया गया है दोस्तों। और इस मोबाइल ऐप को ऑक्टवेयर टेक्नोलॉजी लिमिटेड ने प्रोबिटी सॉफ्ट प्राइवेट लिमिटेड के साथ मिलकर विकसित किया। किसने दोस्तों? ऑक्टवेयर टेक्नोलॉजी लिमिटेड ने प्रोबिटी सॉफ्टवेयर प्राइवेट के साथ मिलकर विकसित किया है। अब इसको महाराष्ट्र में विकसित किया गया है तो इसलिए महाराष्ट्र इम्पोर्टेंट है। महाराष्ट्र की राजधानी तो मुंबई है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे। और महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। कौन? भगत सिंह कोश्यारी। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अभी किसने पीएम स्वनिधि योजना के लिए ए एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? अभी किसने पीएम स्वनिधि योजना के लिए एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका आंसर दो है दोस्तों उपर्युक्त दोनों, महुआ और सिडबी दोनों ने अभी हस्ताक्षर किए हैं। ये महुआ मतलब महुआ का कार्य होगा महुआ के अंतर्गत, ये मतलब जो महुआ है ये सिडबी का मार्गदर्शन करेगा। इस एमओयू के अंतर्गत पीएम स्वनिधि योजना का कार्यान्वयन महुआ के मार्गदर्शन में सिडबी करेगा। और ये सिडबी के अध्यक्ष को व प्रबंध निदेशक कौन है दोस्तों? सिडबी के अध्यक्ष व प्रबंध निदेशक है मोहम्मद मुस्तफ़ा। कौन दोस्तों? मोहम्मद मुस्तफ़ा। और केंद्रीय आवास शहरी मामलों के मंत्री कौन है दोस्तों? केंद्रीय आवास शहरी मामलों के मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। कौन दोस्तों? हरदीप सिंह पुरी। ये है दोस्तों पीएम स्वनिधि स्कीम, इसको अभी लॉन्च किया गया है। मतलब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। किस बैंक ने अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल बनाया है? किस तरह किस बैंक ने अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल किया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों bank of Baroda. Bank of Baroda इसने अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिट डिजिटल कर दिया है। यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा ऋणदाता बैंक है। इससे होम, कृषि, सूक्ष्म एवं लघु उद्योग और पर्सनल ऑटो लोन सभी प्रकार के लोन लिए जा सकते हैं दोस्तों, वो भी ऑनलाइन। और अब बात है बैंक ऑफ बड़ौदा की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर है बड़ोदरा गुजरात में। कहाँ दोस्तों? बड़ोदरा गुजरात में। और इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? इसके एमडी एंड सीईओ हैं संजीव चड्ढा। और बैंक ऑफ बड़ौदा की टैगलाइन क्या है? भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक। क्या है दोस्तों? भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक। चलते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस की ओर। ब्रिटिश पेट्रोलियम ने किस शहर में ग्लोबल बिजनेस सर्विस सेंटर खोलने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों पुणे। ब्रिटिश ब्रिटिश पेट्रो पेट्रोलियम ने अभी पुणे में अपना ग्लोबल बिजनेस सर्विस सेंटर खोलने की घोषणा की है। अब बात है दोस्त, इससे लगभग दोस्तों 2000 लोगों को रोजगार मिलेगा और ये एक ब्रिटेन की कंपनी है। इससे दोस्तों इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर।
अभी कोविड नाइन्टीन महामारी में सुशासन प्रक्रियाओं पर अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किया है दोस्तों जितेंद्र सिंह ने। जितेंद्र सिंह, इसका आ, सही आंसर है दोस्तों क्वेश्चन आंसर नंबर थ्री। केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत व पेंशन राज्य मंत्री हैं जितेंद्र सिंह, इन्होंने ही इसका उद्घाटन किया है दोस्तों। ये हैं दोस्तों केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत व पेंशन राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह, इन्होंने अभी इसका उद्घाटन किया है। अभी अभी किस बैंक ने कोविड नाइन्टीन महामारी को कवर करने वाली हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की है? अभी अभी किस बैंक ने कोविड नाइन्टीन महामारी को कवर करने वाली हेल्थ पॉलिसी हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर दोस्तों कर्नाटक बैंक। कौन दोस्तों? कर्नाटक बैंक। अब बात है कर्नाटक इस पॉलिसी से होगा क्या दोस्तों? इससे इसने इसने Universal Sompo General Insurance Company Limited के साथ मिलकर यह हेल्थ बीमा पॉलिसी शुरू की है। जो कर्नाटक बैंक है दोस्तों, इसने Universal Sompo General Insurance Company Limited के साथ मिलकर यह हेल्थ बीमा पॉलिसी शुरू की है। अब बात है कर्नाटक बैंक की, तो कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन है? महाबलेश्वर। महाबलेश्वर हैं इसके एमडी एंड सीईओ। और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय कर्नाटक में ही है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों, हमारा आज के क्वेश्चन, आज के सारे क्वेश्चन समाप्त हुए दोस्तों। अभी क्वेश्चन आपके आंसर करने के लिए अभी एडीबी ने भारतीय अर्थव्यवस्था के वित्तीय वर्ष 2021 में कितने प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया है? तो इसका सही, इसका आंसर आपको दोस्तों कमेंट करना है। यह है दोस्तों हमारा चैनल Study with Lokendra. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, आपका बहुत।